इस खदान को देख आप धनबाद, पाकुड़ और साहेबगंज में होने की भूल मत करिएगा, क्योंकि ये गढ़वा है। पिछले छह महीनों में सूखाग्रस्त इस गढ़वा में पत्थर माफिया बारिश की तरह बरस रहे हैं। रंका और रमकंडा का इलाका, यहाँ एक दो नहीं बल्कि सोलह क्रशर प्लांट लगाए गए हैं और महज चंद महीनों में और क्रशर प्लांट लगाने वाले कोई ऐरा गहरे लोग नहीं, बल्कि ये बड़े और नामचीन लोग हैं। इनमें केरल, दिल्ली, मुंबई, बिहार, झारखंड के माफिया शामिल हैं।
परेशानी यही है सर कि माइंस खुलने से हम लोग बहुत गर्दा उड़ रहा है और गर्दा उड़ने से हम लोग बहुत बड़ा परेशानी है। बाल बच्चे सभी बीमारी भयभीत हैं। और जो माइंस में जहाँ ब्लास्टिंग होता है लगे हम लोग का खेत उसी जगह पर है। और बहुत बड़ा बड़ा पत्थर जो है से बिगा रहा है, खेत में बिगा रहा है और हम लोग भय से अकेले जाकर हम लोग बढ़ नहीं पाते हैं। और अकेले जाने पर कोई बात का सुनवाई नहीं होता है। हाँ यही।
गढ़वा में अचानक हुए पत्थर माफियाओं की बारिश की वजह भी जान लीजिए। देश में कई ऐसी परियोजनाएं हैं जो पत्थर बनाने वाली हैं, जिसमें गढ़वा का पत्थर सबसे उपयुक्त माना जाता है। यही वजह है कि माफिया गढ़वा की ओर रुककर क्रशर प्लांट लगा रहे हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि ये सभी प्लांट अवैध रूप से लगाए जा रहे हैं, कोई भी नियम को पूरा नहीं करता। क्रशर प्लांट लगाने के नियमों को ताक पर रख दिया गया है और रात भर ब्लास्टिंग के जरिए पत्थर तोड़े जा रहे हैं। लोगों का घर दरक जा रहा है। विरोध करने पर धमकी दी जाती है।
हम लोग का घर का नज़दीक माइंस खुल गया है, जिसमें हम लोग का उधर धूल गर्दा उड़ता है। हम लोग बरजने जाते हैं तो माइंस वाला जो साहब लोग हैं बोलते हैं देख रहा है सीसीटीवी है यहाँ लगा हुआ, अंदर मत आओ। ऐसा करके हम लोग को डरवा धमका कर वहाँ से हम लोग वापस चले आते हैं। हम लोग मतलब बहुत बहुत परेशानी है धूल गर्दा से हम लोग का बाल बच्चा पे पड़ रहा है, खाना वाना में पड़ जाता है और खेती।
परेशानी क्या हो रही है?
जहां पत्थर की खुदाई हो रही है वहां सैकड़ों मजदूर बगैर सेफ्टी के काम कर रहे हैं। ब्लास्टिंग के लिए सैकड़ों क्विंटल बारूद पहाड़ों के अंदर लगाए जा रहे हैं, जिससे कभी भी घटना घट सकती है। एमजीसीपीएल नामक सड़क निर्माण कंपनी यहां काम कर रही है। इस मामले को लेकर गढ़वा के पूर्व विधायक सत्येंद्र नाथ तिवारी ने मोर्चा खोल रखा है। शासन प्रशासन पर मिली भगत का आरोप लगा रहे हैं।
रमकंडा जाने के क्रम में देखा कि बहुत कुछ परिवर्तन हो गया हमको एक साल अस्पताल में रहने से। देखिए कि रोड के किनारे क्रशर चल रहा है। ब्लास्टिंग इतना ढा हमारे हुआ कि हम बच गए थोड़ा।
आपको बता दें कि क्रशर प्लांट लगाने के लिए कई प्रक्रियाओं से होकर गुजरना पड़ता है। प्लांट को एनएच या स्टेट हाईवे से 500 मीटर की दूरी, गांव और स्कूल से एक किलोमीटर की दूरी, पीटीआर के क्षेत्र से, वन विभाग से आधा किलोमीटर की दूरी होनी चाहिए। पॉल्यूशन को लेकर मंजूरी भी जरूरी है, लेकिन गढ़वा में सभी नियम को ताक पर रख दिया है। ऐसे में शासन और प्रशासन पर सवाल उठना लाजमी है।